नमस्कार। ट्विन फ्लेम जर्नी में आपका जो पार्टनर है, ये Karmic रिलेशनशिप में रहते हैं, आपको छोड़कर वहाँ कमिटमेंट दे देते हैं। आपको कमिटमेंट क्यों नहीं दे पाते? आपके मन में ये सवाल आता होगा कि Karmic के साथ वहाँ कमिटमेंट कैसे दे देते हैं, वहाँ कुछ समझ में नहीं आता है क्या? क्या उनकी आँखें नहीं होती हैं? सब कुछ देखते हुए भी वो कैसे इग्नोर करते हैं? एक्चुअली ये सारी बातें आपके मन में चलती हैं, तो ऐसा मत समझिए कि आपके पार्टनर के मन में नहीं चलती हैं। है, लेकिन एक हिम्मत वाली बात होती है, एक करेज वाली बात होती है। तो इमोशनली डैमेज या इमोशनली ब्रोकन तो वो ऑलरेडी होते हैं। अब आप कहेंगे हम भी तो रहते हैं, लेकिन हमने भी तो अपना हायर सेल्फ देखा है। हायर सेल्फ चूज करना सबके बस की बात थोड़ी है। यही तो आप बहुत स्ट्रांग हैं, इसलिए आपने हायर सेल्फ को चुना, अबेंडनमेंट को नहीं चुना, रिजेक्शन को फेस किया और साथ ही साथ अब आगे हील होके आगे बढ़ रहे हैं और अपनी हर तरह की समस्याओं को डील कर रहे हैं। लेकिन हायर वाइब्रेशन में DIVINE MASCULINE के आने में टाइम लग जाता है। टाइम कितना कितना भी टाइम लग सकता है। हम ये नहीं कह सकते कि ट्विन फ्लेम जर्नी का ये सेपरेशन टाइम पीरियड इतना का चलता है और ये सेपरेशन टाइम पीरियड में ऐसी ऐसी अवेकनिंग सबकी हो जाती है। नहीं, सबके DIVINE MASCULINE की एनर्जीज अलग हैं, स्पिरिचुअलिटी अलग है, समझ अलग है, पढ़ाई लिखाई अलग है, अपब्रिंगिंग अलग है, है ना, मेल फीमेल जेंडर भी अलग है। बात यह है कि ये किस तरह से उधर यस कर देते हैं, आपको नो करके, आपको हाँ करके ना करते हैं, उधर हाँ कर देते हैं। कारण ये होता है कि इनसिक्योरिटी रहती है उनकी, फियर बेस्ड एनर्जी भी होती है, कन्फ्लिक्ट्स उनके अंदर ही चल रहे होते हैं। तो जब तक उनका Karmic पार्टनर उनको बढ़िया सा लेसन नहीं सिखा के जाएँगे ना, तब तक उनको समझ नहीं आएगी। जेलेसी भी कारण होता है, डीएम का नहीं, Karmic Karmic जेलेसी के कारण आपके DIVINE MASCULINE के करीब आते हैं। अगर रोमांटिक रिलेशनशिप वाली बात है या, अम, सेम जेंडर में या थर्ड पार्टी वाली बात है तो ये होता है। लेकिन थर्ड पार्टी समटाइम पेरेंट्स भी हो सकते हैं, कोई पेरेंट हो सकता है या कोई सिस्टर हो सकती है या कोई, अम, आपका, अ, उनका दोस्त हो सकता है। तो जिसमें कि आप उन्हें बताएँ कि ये आपका पूरी तरह से time, energy and money waste कर रहे हैं, ले रहे हैं, दे आपको कुछ नहीं रहे, आपको पॉजिटिवली सर्व नहीं कर रहे, लेकिन वो आपको ही गलत बोलते हैं। कारण यही होता है कि उनकी आँखों में पट्टी बंधी होती है, जैसे <laughs> वो जो लीब्रा उठाए हुए जो होती है न्याय की देवी, उनकी आँखों में पट्टी होती है, बस उसी तरह की आँखों में उनकी पट्टी होती है। समझ में नहीं आता कि एग्जैक्टली है क्या। उस, उस जो न्याय की देवी है उसका अर्थ अलग है, आँख में पट्टी का, इनकी आँख में पट्टी का अर्थ अलग है। अर्थ ये है कि DIVINE MASCULINE देखते हुए भी देख नहीं पा रहे होते हैं, लेकिन उधर ये अर्थ होता है कि हम किसी का पक्षपात नहीं करेंगे, हम देख कर नहीं करेंगे कि कौन हमारे लिए इमोशनली अटैच होके। तो emotionally attach DIVINE MASCULINE sometime Karmic लोगों से ज्यादा रहते हैं। आपको डिवाइन फेमिनाइन एनर्जी को ये बताया जाता है कि आपको अपना ईगो छोड़कर, अपना।
जो क्लिंगीनेस है वो छोड़कर आपको अपना हायर सेल्फ में रहना होता है। तो ये चीज़ इतनी आसान नहीं है क्योंकि बार बार ऑन ऑफ की सिचुएशन होती है। जी हाँ, आपको भी लगता है कि गाइडेंस की ज़रूरत है। सही में हमें लगता है कि इनर वर्क कर लिया, ये कर लिया, वो कर लिया, कई तरह के कोर्सेज कर लिए, कुंडलिनी अवेकनिंग तक करवा ली और समझ में नहीं आ रहा कि ये वाकई जर्नी कुछ होती भी है कि नहीं। तो स्क्रीन पे दिखाए नंबर पर मैसेज करें और पता करें फीस स्ट्रक्चर ताकि आपकी मेरी बात हो सके। जब आप अपने हायर सेल्फ में हायर हायर गुड के लिए काम करते हो या इमेजिनेशन करते हो या आप जो अफर्मेशंस करते हैं या मैनिफेस्टेशन कंप्लीट होने लगते हैं तो भी आपको लगता है कि ये व्यक्ति फिर से आ गए, यानी कि DIVINE MASCULINE फिर से आ गए, फिर से सपोर्ट दे रहे हैं, फिर से वही सारी बातें, लेकिन फिर वापस क्यों चले जाते हैं? फिर जब आप कहते हो कमिटमेंट की बात कि हाँ बोलो फिर अब क्या सोचा, दोबारा आए हो तो कुछ सोच के ही आए होंगे, लेकिन उनकी कुछ और ही समस्याएँ होती हैं। कभी वो कहते हैं फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, कभी कहते हैं पेरेंट्स नहीं मानने, कभी कहते हैं कि कुछ और ही ट्रॉमा चल रहा है उनका, कभी कहते हैं Karmic है, कई बार डिवोर्स का प्रोसेस चल रहा होता है कि अरे वहाँ जाऊँगा, उधर डिवोर्स दूँगा तभी दूँगा। कई बार ये दोनों तरफ से सिचुएशन होती है, वो सिचुएशन भी बहुत ज़्यादा तकलीफदेह होती है। इधर आपका डिवोर्स हो रहा होता है, उधर उनका हो रहा होता है। डिवोर्स होने में किसी का दो चार महीने में होता है, किसी का चार साल लग जाते हैं। तो ये समझ नहीं आता कि सामने वाला कमिटमेंट कैसे दे जिसका चार साल लगेंगे, और पता नहीं होता। ये तो मैं बोल रही हूँ कि किसी का दो साल चार साल जिसका हो रहा होता है डिवोर्स प्रोसेस में, उसे क्या पता कि कब होने वाला है। बहुत सारे कॉम्प्लेक्सेस रहते हैं, बहुत सारी सिचुएशंस, क्विक सिचुएशन जो है ना ऐसे बदलती हैं कि अभी तो ये कहा था, अभी वो कहा था, सामने वाली पार्टी किस मंशा से डिवोर्स देने के लिए रेडी है नहीं है, बहुत सारी बातें होती हैं। फिर बीच में अगर बच्चे आ जाएं तो बहुत केओस हो जाता है, लाइफ का बिल्कुल हेल हो जाती है, तो समझ में नहीं आता कि क्या हो रहा है। लेकिन फिर भी ऐसे दुखदाई तकलीफ में भी दिमाग से और प्रैक्टिकली और बहुत ही मजबूती से काम लिया जाए, तब डिवाइन फेमिनाइन हो या मस्कुलाइन हो, ये सारी जो नेगेटिविटी है वो डिसअपेयर होती चली जाती हैं, बिल्कुल होती हैं। और जो चेसर है वो रनर बनता है या रनर है जो चेसर बनता है, ये बात भी ख़त्म हो जाती है। यानी कि एनर्जी फ्लिपिंग जो होती है डिवाइन फेमिनाइन एंड मस्कुलाइन में, वो भी बात ख़त्म हो जाती है और दोनों ही इन सब बातों को बहुत ही प्यार से हैंडल कर पाते हैं, क्योंकि प्रेम ही है एक ऐसी चीज़ जो एंगर है, रिजेक्शन है, गिल्ट है, शेम है, पता नहीं कितनी सारी चीज़ें हैं, उन सभी चीज़ों से बाहर है और ऊपर है। जिसके अंदर प्रेम है उसको ये नहीं होगा ओ उससे जेलेसी, उससे जेलेसी, अब कंपटीशन, ये वो। कंपटीशन से बाहर निकलने की ही जर्नी है ये ट्विन फ्लेम जर्नी। किसी से कोई कंपटीशन नहीं है, किसी एक कपल से भी कंपटीशन नहीं है। अरे उसका तो रियूनियन हो गया, हमारा नहीं हुआ, हम जल रहे हैं, जल रहे हैं तो फिर वो जेलेसी को ख़त्म कीजिए पहले अपने अंदर की, क्योंकि ये सबसे ख़तरनाक चीज़ है, एंगर से भी ज़्यादा खतरनाक, क्योंकि ये एंगर तो लाएगी ही लाएगी और कई तरह के इश्यूज लेकर आएगी जेलेसी। क्योंकि जेलेसी छोटी चीज़ है, उसको पॉजिटिवली यूज़ कर सकते हैं कि अरे इसका अच्छा हो सकता है हमारा भी होगा, चलो हम भी कुछ पॉजिटिव काम करें। लेकिन एनवीएसनेस में अगर आप बदलते हैं तो बहुत ज़्यादा खतरनाक होता, फिर कुछ नहीं होने वाला, ऐसी वाली बात हो जाती है। तो अपना बेस्ट एफर्ट ज़रूर लगाएँ। अपने आप को रनर चेजर का कोई टैग मत दें, अपने आप को कोई डीएमडीएफ का कोई टैग मत दें, अपने आप को कोई ट्विन फ्लेम Soulmate का टैग मत दीजिए। आपको ये लगता है कि मेरा पार्टनर, आपने चाहे Confirmation करवाया है या नहीं करवाया है, कंफर्म्ड आपका दिल कहता है या नहीं कहता है या कंफ्यूज है, आप बस ये सोचिए कि मुझे अभी क्या करना है। तो वही मैं बता रही हूँ, DIVINE MASCULINE जो है दूसरी जगह कंफर्ट जोन रहता है कि अरे यार ये तो कुछ कहेगी नहीं। कारण ये है, अगर मान लो रोमांटिक कनेक्शन भी है उधर, अब शादी वाली ही बात है मान लीजिए, क्योंकि सिचुएशन बहुत सारी है, वेरिएशन बहुत है इस ट्विन फ्लेम जर्नी में। तो मान लीजिए मैं जो बता रही हूँ कि मान लीजिए कि उधर वो शादी के लिए यस कर दिया, आपको शादी के लिए हाँ करके ना कर दिया, कारण कि वो वही है कि कंफर्ट जोन है, वो कुछ नहीं कहने वाली, वो मुझे चैलेंज नहीं करेगी, वो मुझे ट्रिगर नहीं करेगी। कारण यही है कि आप उस लड़की से, मान लीजिए लड़की ही है और आप भी लड़की हैं, तो वो उस लड़की से आप कहीं ज़्यादा ऊपर होंगे। इस चीज़ को देख लीजिए, मेंटली, फिजिकली, पढ़ाई के हिसाब से, बोलने के हिसाब से, एक्टिविटीज़ के हिसाब से, स्किल के हिसाब से आप कहीं ज़्यादा उससे ऊपर होंगे। तो DIVINE MASCULINE जो कि इमोशनली ब्रोकन है, तो वो अपने से भी कम को, अपने से भी ज़्यादा इमोशनली ब्रोकन पर्सन को चूज़ करेगा। ये वो Karmic भी हो सकता है, है ना, या फिर बिल्कुल ही अपोजिट को चूज़ करेगा जो कि उनको चक्कर कटा दे पूरे जीवन भर, ऐसा भी होता है। तो वो फिर समझ नहीं पाते कि इस जर्नी में ये जो Karmic जिससे कर ली शादी, अब तो मैं पछता रहा हूँ। ऐसे कई DIVINE MASCULINE हैं जो डिवाइन फेमिनाइन के पास शादी के तुरंत बाद या दो चार महीने बाद वापस आते हैं और कहते हैं कि यार बहुत बड़ी गलती हो गई, मैंने तुम्हें धोखा दिया इसलिए मुझे ऐसा पार्टनर मिला, मैंने ऐसा नहीं सोचा था। अरे तुमने अपने लिए ऐसा नहीं सोचा था, तुमने उस डिवाइन फेमिनाइन के साथ क्या कर दिया, वो नहीं सोचते। वो क्यों नहीं सोचते? वो ऐसे ये नहीं कह सकते कि दगाबाज हैं, नार्सिसिस्ट हैं, उन, वो तो प्लान करके करते हैं, वो तो प्लान करके करते हैं। ट्विन फ्लेम कंफ्यूज्ड आदमी होता है, कंफ्यूज्ड पर्सन होता है, इस वजह से वो ऐसा करते हैं। अब कुछ अग, अब पता क्या है, इस साल में DIVINE MASCULINE एनर्जीज बहुत अवेकन हो गई हैं, वो भी इस तरह के वीडियोस देखते हैं। अब मेरी वीडियोस देखते हैं, बोलते हैं कि आप तो DIVINE MASCULINE की धज्जियाँ उड़ा देते हो, आप कहते हो कि डिवाइन फेमिनाइन बहुत अच्छी है। नहीं, डिवाइन फेमिनाइन भी तो उसके अंदर डिविनिटी तभी आ पाएगी जब वो सारा इनर वर्क करती है। इतनी जल्दी अवेकनिंग नहीं होती है जब तक डिवाइन फेमिनाइन, वही तो मैं आपको भी तो बोलती हूँ, डिवाइन फेमिनाइन एनर्जी में जो भी है वो अगर जब तक ब्लेम कर रहे हैं, इसने ऐसे कर दिया, उसने वैसे कर दिया, रो रहे हैं, बहुत बुरी तरह से रो रहे हैं, टूट रहे हैं, ब्रोकन हो रहे हैं, हार्ट ब्रोकन हो रहा है, तब तक समझ लीजिए वो अनहेल्दी एनर्जी में है। उनकी भी उतनी ही गलतियाँ हैं जितनी आपकी हैं DIVINE MASCULINE की। तो गलतियाँ दोनों, कहते नहीं है कि ताली एक हाथ से नहीं बजती है, <laughs> वो बात है। तो दोनों ही अनहेल्दी एनर्जी में है, लेकिन दोनों प्रेम करते हैं, प्रेम करते हैं, उसे निभाना कैसे है, एक्सेप्ट कैसे करना है एक दूसरे की गलतियों को, वो चीज़ नहीं समझ पाते हैं। दोनों ही इसी वजह से ये सब हो रहा है। और जिस तरह से 2020 से बहुत लोगों की mass awakening as a twin flame हुई है और वो स्पिरिचुअलिटी की तरफ बढ़े हैं, जिसे हम ये जो दस साल पहले से भी अक्वेरियन एज चल रही है, ठीक है, अक्वेरियन एज अभी बहुत लंबी चलेगी। इस एज में बहुत सारी डिवाइन फेमिनाइंस ज़्यादातर फीमेल बॉडी में जो हैं वो बहुत बुरी तरह से अवेकन होंगे, बुरी मतलब बहुत अच्छी तरीके से अवेकन होंगे कि अरे अब हमें, हमारी आंखें खुल गई, अब तक तो हम सो ही रहे थे। कई लोगों को बीस पच्चीस साल बाद अवेकनिंग हुई है कि ये सब जो हम कर रहे थे वो सब क्या था। और अवेकनिंग इतनी इजीली नहीं होती, ओह सुबह उठे और अच्छा अवेकनिंग हो गई, नहीं, ज़बरदस्त रूप से। इसीलिए DIVINE MASCULINE आपकी लाइफ में आता है, ट्रिगर देता है, तोड़ता है, मरोड़ता है आपको बुरी तरह से, और ट्विस्टिंग चल रही होती है। और यही तो है ट्रिगरिंग कि समझ नहीं आता आगे कुआं पीछे खाए, कहाँ जाएं मेरी माई, हाँ, ये वाली बात होती है। तो इसीलिए आप अपना ध्यान रखें, दोनों ही अनहेल्दी एनर्जी है। हेल्दी एनर्जी में डिवाइन फेमिनाइन का फर्ज पहले बनता है अपने आप को इन्हेंस करने का, वो ऑटोमेटिकली होते रहेंगे, उनकी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है आपको, ठीक है ना। तो आज के लिए इतना ही। Karmic सबक तो वो ज़रूर सीखेंगे, अगर वो आपको छोड़कर किसी और को चूज़ किया है, Karmic सबक तो ज़रूर सीखेंगे। कर्मा बंधन है, कर्म बंधन आपका Karmic के साथ है, आपका Soulmate के साथ है, आपका अपना ट्विन फ्लेम के साथ भी है। तो कर्मा तो कोई किसी को नहीं छोड़ने वाले, अच्छा बुरा या कुछ एविल सोल, कर्मा किसी को नहीं छोड़ने वाले। पर एविल सोल का ये होता है कि हम तो डूबेंगे सनम, संग तुम्हें भी ले डूबेंगे, उनको कोई दर्द नहीं होता, वो ऐसा ही रहता है। लेकिन एक बैड सोल होती है जो कहती है कि ठीक है हमारा अच्छा रहे, तुम्हारा अच्छा नहीं होना चाहिए। लेकिन गुड सोल ये होती है कि सबका अच्छा हो, तो टू मच गुड नहीं होना, अच्छे सोल बने रहो, सबका अच्छा हो, लेकिन टू मच गुडनेस उसके सामने नहीं दिखानी होती है जहाँ पर वो आपके लिए तलवार लेके खड़ा है, ठीक है ना। ये नहीं कहना है अच्छा आओ जी मेरी गर्दन काट दो, ये नहीं होनी है, <laughs> यही तो नहीं होना है। Too much emotional, too much का जहाँ पर भी आप खुद से एनालिसिस कीजिए ना, मेरे अंदर क्या चीज़ टू मच है, उस टू मच को बाहर निकालिए और एक बैलेंस स्थिति में आते चलिए, चले जाइए। इसी को तो कहेंगे हेल्दी डिवाइन एनर्जी। अब वो मस्कुलाइन हो या फेमिनाइन हो, डिवाइन एनर्जी बन जाइए, एक मेक हो जाइए। Thank you so much, बहुत आशीर्वाद है आपको। रीयूनियन आपका जल्द ही हो, पहले आपका अपने साथ। धन्यवाद।